सो now Brightcom group, अब देखिए यहाँ पर उन्नीस रुपए पर आज क्लोजिंग हुई है और डेढ़ परसेंट के आसपास की क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है। लगातार जो रेड जोन में हमें क्लोजिंग दे रहे थे उससे अब यहाँ पर निकल कर एक अच्छी खासी क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है। तो इस वक्त एक अच्छा पॉजिटिव यहाँ पर, लेकिन कोई अपर सर्किट या कोई यहाँ पर एक बड़ा मूव देखने को नहीं मिल रहा है। सुस्त यहाँ पर ब्राइटकॉम ग्रुप चलता हुआ नजर आ रहा है। इवन यहाँ पर IT के लिए काफी बुरी खबर आ चुकी है, तो ऐसे में क्या रिएक्ट करता हुआ नजर आएगा बीसीजी के अंदर और चल क्या रहा है, क्या कुछ बड़े होने का तैयारी है, ASM से भी बाहर निकल आए हैं, तो ये सब डेटा कहता क्या है असल में। तो अभी अगर आज देखेंगे तो यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो कुछ और ही करें, दो करोड़ वॉल्यूम यहाँ पर जो है वो यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं। और अगर आप देखें तो एएमओ ऑर्डर अभी भी है। अच्छा, तीन दिन की छुट्टी भी है, थ्री डे, क्योंकि मंडे की भी छुट्टी है गांधी जयंती की चलते दो अक्टूबर। तो अभी यहाँ पर जो है एएमओ देखिए तो उसकी वजह से थोड़ा सा कम है, लेकिन हम एएमओ को तवज्जो नहीं देते हैं तो इसका कोई मतलब है नहीं। लेकिन ट्रेडेड क्वांटिटी में आप देखिए कि इतना ज़्यादा ऐसा नहीं है कि कुछ बीस लाख ही ट्रेड हो रहे हों और हम एक, एक रेंज में घूम रहे हों, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिक्विडिटी जो है वो बनी हुई है ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर, लेकिन फिर भी दायरा जो है वो बहुत छोटा है। आप देखें उन्नीस रुपये पचास पैसे हाई, अठारह रुपये सत्तर पैसे लो, और यहाँ पर उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे ओपनिंग, तो कुछ ज़्यादा है नहीं, वही पचास पैसे में पूरी गाड़ी घूम रही है। तो वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है इस वक्त। और अप, अप एंड डाउन का अगर आप जोड़ेंगे तो कुछ एक डेढ़ एक डेढ़ रुपए के आसपास की रेंज निकलती है, एक रुपए के आसपास की तो मोटा मोटा निकलती है, एक रुपए बीस पैसे के आसपास की वो मोटा मोटा निकलती है। लेकिन आप देखिए कि पचास पैसे के दायरे में जो है वो स्टॉक घूम रहा है, तो यानी कि ये किसी का वेट कर रहा है, ये तो संकेत मिल रहे हैं किसी चीज़ का वेट कर रहा है। ASM से भी हम बाहर निकल चुके हैं, लेकिन ASM मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूँ, ASM पर ध्यान मत दीजिए। ASM अगर कोई नेगेटिव बताता है ना उसकी मत सुनो। ASM सिर्फ और सिर्फ एक सर्विलांस है जो कि सेबी की तरफ से यहाँ पर बनाया गया है, ताकि कम से कम पता चल सके कि स्टॉक के अंदर चल क्या रहा है, कौन लोग इसको चला रहे हैं, उनके अकाउंट्स, उनकी डिटेल सब कुछ बाहर निकल के आ सकती है, उनकी ट्रेडेड क्वांटिटी से पता चलता है, ठीक है। तो वो यहाँ पर समझ में आता है। उससे बाहर निकल आए यानी कि अच्छी बात है, बाहर निकल आए तो सर्विलांस दूर है, यानी कि सेबी को कुछ भी नहीं मिला है इसके अंदर, एक्सचेंजेस को कुछ भी नहीं मिला है, ASM लगाकर कुछ देखने को नहीं मिला, तो उसी वजह से हम बाहर निकले, तो ये एक अच्छी बात। अब देखिए स्टॉक के अंदर कुछ बड़ा होने वाला है, ये तो यहाँ पर क्लियर है। तीसरा दिन है आज, एक्चुअल में आप तीसरा दिन कह सकते हैं, तीसरा दिन है आज। और अ, अगर आप देखें तो यहाँ पर ओपनिंग से नीचे ही क्लोज हमने आज फिर से देखा है। भले ही आप अठारह रुपये नब्बे पैसे बंद हुए, उन्नीस रुपये बने, अठारह रुपये नब्बे पैसे, बीस पैसे नीचे आप क्लोजिंग है ओपनिंग प्राइस से, ठीक है। तो वो आज तीसरा दिन है और वही सिंपल सी बात है, अगर आप देखेंगे तो उस लाइन से ऊपर हम निकल नहीं पा रहे, उस लाइन को हम ब्रेक करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हो रहे हैं। जैसे जैसे वो लाइन पड़ रही है उतना ही नीचे हम क्लोजिंग हो जाते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पर बीसीजी के अंदर इस वक्त एक बेस बना हुआ है, मजबूती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि लाइन आ गई उससे रेजिस्टेंस लेवल के पास आ गए और हम चले गए लोअर सर्किट पर, ऐसा नहीं हो रहा है। हम क्लोजिंग उस लाइन के बिल्कुल पास में, उन, उस लेवल्स के बिल्कुल पास में तकरीबन तकरीबन यहाँ पर क्लोजिंग देख रहे हैं। स्ट्रॉन्गनेस तो है, ठीक है, लेकिन अगर ये इसको क्रॉस नहीं कर पाता है, मैं फिर भी कहता हूँ ये अगर क्रॉस नहीं कर पाता है तो फिर यहाँ पर डैमेज होगा, फिर से डैमेज होगा, बहुत बड़ा डैमेज नहीं, लेकिन यहाँ पर फिर से यहाँ पर पॉसिबल है सत्रह सोलह की लेवल यहाँ पर दोबारा दिखाई दे जाए, इसमें कोई शक की बात नहीं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो फिर हो भी जाएगा। और अगर यहाँ पर जो है ब्रेकआउट देगा तो ये काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट होगा, सिंपल है। तो ये आप समझिएगा। कुल मिलाकर स्टॉक की अगर हम रेंज देखें, यहाँ पर एक बात हमें समझ में आती है, तो जो लोएस्ट लेवल है और जो अपर लेवल है उस रेंज के दायरे में हम घूम रहे हैं। कुल मिलाकर आप बीस रुपये ले लीजिए, बीस रुपये और ये बारह रुपये पचास पैसे, इसी रेंज के अंदर ये स्टॉक घूमेगा। और अगर ये रेंज क्रॉस नहीं हो पाई अपर वाली तो वो बीच में ही यहाँ पर जो है आपको इस स्टॉक के अंदर थकावट देखने को मिलेगी, वो वहीं पर थोड़े से दायरे में घूमता रहेगा। लेकिन बीसीजी है तो ऐसा हो ही नहीं सकता है, तो देखते हैं। लेकिन फिलहाल जो है एक रेंज दिखाई दे रही है। तो अभी इंडियन IT के लिए आ गई ये खराब खबर। देखिए एसेंचर ने अपना ग्रोथ आउटलुक जो है वो कम कर दिया है, कम कर दिया है। और एसेंचर देखिए दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी में आती है और इसके अंदर भी आपका एड टेक का काम आता है, जो कि मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ। बहुत पहले मैं इनकी साइट को आपके सामने रखा था और दिखाया था कि देखिए किस तरीके से एड टेक का काम है, ठीक है, तो वो हमें पता है। इसका रब ऑफ इफेक्ट आपको क्या पड़ेगा इंडियन IT पर? एक्चुअल में अगर आप देखें, मैं लगातार जब भी मैं आपको कोशिश करता हूँ ये कहने की, बताने की, इंडियन IT में कुछ, कुछ तो यहाँ पर बड़ा होना है, कुछ तो बड़ा होना है। उसमें सिर्फ बचे कुछ जो अच्छे स्टॉक्स हैं, अच्छे और सस्ते स्टॉक्स हैं, वो बचे जाएंगे। लेकिन जितने ये महंगे ऑलरेडी अगर आप देखेंगे, मैं ऑलरेडी आपको लगातार ये बताता रहता हूँ कि कितने महंगे हो चुके हैं। मिड कैप इतना महंगा है IT में, इतना महंगा है कि ज़रा सा अगर कुछ गड़बड़ हुई Q2 में तो क्रैश हो जाएंगे, क्रैश हो जाए, सिंगल डे क्रैश होगा, बहुत बुरा क्रैश होगा। और आप देखिएगा लार्ज कैप के अंदर ये सब रिकवर करके हैं। मैं ऑलरेडी, मैं क्यों यहाँ पर एसेंचर के बारे में आपको बताता हूँ, इंडियन IT का एक रब ऑफ इफेक्ट हमारे ऊपर भी पड़ेगा, लेकिन हम उससे उभरते हुए नजर आएंगे। अब कैसे ये समझिए कि ब्राइटकॉम ग्रुप कैसे अलग है या कुछ स्टॉक्स, सिलेक्टिव स्टॉक्स जो हैं वो कैसे अलग है इन सबसे।
एसेंचर का जो ऑल टाइम हाई है वहाँ से आप परसेंटेज वाइज देख लीजिए कि कितना यहाँ पर डिस्काउंट आपको देखने को मिला है। मैं 330 पर कवर किया था इसे, 330 पर मैंने आपको बताया था एसेंचर था 330, और ये IT stocks TCS, Infosys ये अपने 52 वीक हाई पर पहुंचे। और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एक दो दिन पहले कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। वो वहां से क्रैश कर गए, सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ रुपए क्रैश हो गया, ठीक है। वो अपनी बात एकदम परफेक्ट और सही बैठी। अभी भी अगर आप देखेंगे तो एसेंचर जो है वो पॉजिटिव ग्रोथ डिलीवर कर रहा है, लेकिन टीसीएस, इन्फी ये सब रिकवर कर गए हैं। और ये देखिए कि इनका जो हाइज है, ऑल टाइम हाई है, वहां से कितना यहाँ पर कर, अ, डिस्क-, अ, डिस्काउंट जो है वो आपको देखने मिला। टीसीएस के अंदर कुछ 12% का डिस्काउंट मिलता है, कुछ 12% का डिस-, डिस्काउंट इस वक्त देखने को मिल रहा है ऑल टाइम हाई से। आप देखेंगे इन्फी के अंदर, आप देखेंगे बाकी अंदर तो काफ़ी कुछ रिकवर हो चुके हैं, जबकि यहाँ पर Q two sorry quarterly numbers जो हैं वो आपके बेहतर नहीं आए हैं, फिर भी आप रिकवरी हो गए हैं। तो आप में और एसेंचर में बहुत बड़ा डाइवर्जेंस हो चुका है। अब ऐसा नहीं है कि हमें एसेंचर को ही फॉलो करना है, लेकिन एसेंचर में निवेशकों के लिए कमाई का मौका ज़्यादा है। अब एफ I S क्या देखेंगे, एफ I S ये थोड़ी देखेंगे कि आप नंबर अच्छे नहीं ला रहे हो और रिकवर हो गए हो, तो वो तो सीधे उधर ही प्रेफर करेंगे जहाँ पर एक थोड़ा सा डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है जिसमें डिस्काउंट ज़्यादा है। 15% का मूव भी खाने को मिल जाता है तो वो बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो वो यहाँ पर आप तैयार रहिए कि IT के अंदर कहीं ना कहीं बहुत बड़ा होने वाला है, या तो वो बहुत बड़ा क्रैश आएगा या फिर एक बड़ी रिकवरी आएगी। और ऐसे में अगर आप देखेंगे तो जेपी मॉर्गन को कुछ और कहना है। मॉर्गन ये कह रहे हैं कि यहाँ पर आपका F Y twenty four, F Y sorry, F Y twenty five जो आपका यहाँ पर नेक्स्ट ईयर है, वहां से आप देखेंगे रिकवरी। अब वो देखिए वो फ्यूचर है, ना जाने कितने बार गलत हो गए। यही यहाँ पर बोले थे टाटा पावर के ऊपर कि ये स्टॉक गिरेगा, उल्टा वो तीस ऑलमोस्ट यहाँ पर दस परसेंट बीस परसेंट ऊपर और हो गया। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर देखनी होती हैं, कई बार गलत भी पड़ जाती हैं चीज़ें, लेकिन देखते हैं IT के अंदर होना क्या है। लेकिन फिलहाल जो है हमारा इंडियन IT काफ़ी महंगा है, और इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ इन पर बेस्ड है। पूरे IT के अंदर अगर आप देखेंगे ब्राइटकॉम ग्रुप का जो वैल्यूएशन है वो सबसे लोएस्ट वैल्यूएशन, मिट्टी के भाव मिल रहा है स्टॉक, फिर चाहे वो आप दिक्कतों की वजह से कहिए या कुछ भी कह लीजिए, लेकिन स्टॉक इस वक्त जो है वो मिट्टी के भाव मिल रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है और इसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है, ठीक है। जो दिक्कतें आई उन्होंने सस्ता कर दिया, सिंपल है। आपने जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है वो इस पर कर रखी है। यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर मैं आपसे कह रहा हूँ कि यहाँ पर कुछ चीज़ें सॉल्व हो जानी चाहिए, ये 50% मैं कहता हूँ यहाँ पर 50% रिकवर कर जाएगा पूरे IT में। अब यही तो आप समझिए कि यहाँ पर क्या अंतर है।
पूरे IT महंगा है, लोग क्या ढूंढते फिरेंगे कि यहाँ पर सस्ता क्या है पूरे IT में, पूरे IT में तो वो लिस्ट निकल कर आती है, ठीक है। तो उसके ब्याह पर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं जगह जगह। तभी आपने देखा होगा कि पूरे लार्ज कैप गिर गया, लेकिन स्मॉल कैप में कोई इक्का दुक्का जो है वो अचानक से वो चल रहा है, तो वो इसीलिए चल रहा है क्योंकि वो सस्ता है, ठीक है, वो सस्ता है इसीलिए। तो यहाँ पर देखते जाइए क्या है। और आपकी तीन दिन की छुट्टियाँ हैं, ऑलमोस्ट दो, तीन अक्टूबर को मार्केट ओपन हुआ, छः अक्टूबर को आपका म्यूचुअल फंड डेटा आना है। छः अक्टूबर तक कैसे भी करके ये स्टॉक इसी रेंज में बना रहे, सिर्फ और सिर्फ दो तीन दिन की बात है। यहाँ पर ये स्टॉक कैसे भी करके सर्वाइव कर ले इधर। और म्यूचुअल फंड का डेटा अगर 6 अक्टूबर को सही और हमारे हिसाब से मुताबिक आ गया, पॉजिटिव आ गया, मेरे ख्याल से बिग पॉजिटिव हमारे लिए वही होगा। बस म्यूचुअल फंड का डेटा वो बस कुछ ही टाइम रह गया है, इतने दिनों से इंतजार कर रहे थे, तीन दिन की छुट्टी, अच्छा हुआ तीन दिन की छुट्टियां मिल गई, सिर्फ और सिर्फ दो दिन रह गए हैं, उसके बाद छुट्टियों के बाद तीन चार पाँच सॉरी तीन दिन रह गए हैं, तो फिर अपना डेटा जो है वो सामने होगा। उससे जो है ब्राइटकॉम ग्रुप जो है वो एक नई डायरेक्शन जो है वो लेगा। अब यही इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, बस इस पर ही फोकस करिए। क्या प्राइस एक्शन है, क्या रेंज है, डजेंट मैटर, ये क्या हो रहा है इसके अंदर, म्यूचुअल फंड क्या कर रहे हैं, यही इंपॉर्टेंट है, तो इस पर ध्यान दीजिए। सो उम्मीद आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।